असलाम लेकूम वीवर्स वेलकम टू मी एन माइन रेसिपी आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं मस्क मिलन पंच की रेसिपी तो इसके लिए हमने एक यहां पर लिया है मस्क मिलन और उसे इस तरह से कट कर लिया है वान इंच के डिस्टरंस पर से थोड़ा सा हम इसे बैक से भी कट कर लेंगे ताके यह इजली सेट हो सके आज कल यह यूटूब पर बहुत ट्रेंड में है तो इसे हमने भी सोचा कि हम भी ट्राइ करें और आपके साथ शेयर करें और सबसे पहले हम इसके अंदर का पल्प रिमूफ करेंगे विद्धा हेल्प आफ इस्पून वाकई यह बहुत ही मज़े की रेसिपी है और बहुत ही असानी से बन जाती है आप चाहे तो इसके स्मूधी बना का फ्रीज कर ले और अगर कोई गैस ट्राए तो उसे तो यहां पर देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें शेर करें विद्ध यूर फ्रेंस एंड फैमिलीज और अब हम इसे रख देंगे फ्रेज में थंडा होने के लिए जब तक यह थंडा हो रहा है हम स्मूधी रैडी कर लेंगे तो यहां हमने लिए एक मिक्सी जार यह आप जूसर का भी यूज कर सकते है और इसमें हम एड करेंगे मस्के मिलन पल्प सीड हमने रिमोफ कर लिया अवर कि एड करेंगे रज कब मिलन अध्यक्सिर का इसके अदर क्यूच को फोड़ें करेंगे हाफ कब चल्प मिलकially और अगर आपक्पर का यूजst करेंगना ना हो तो रूम्सक्राइश के पैस्ञीग दिए और इसमें स्मूधी बना लेंगे यहां आपने इसका स्मूधी नेक्स्ट हम इसमें एड़ करेंगे फ्रूट्स जिसमें मैंने सबसे पहले यूज किया है बनाना एंड ग्रैप्स आप चाहे तो अपनी चोईस के भी फ्रूट्स यूज कर सकते हैं फर एक्जामपल इस्टॉबेरी औरेंजेस अगेन हम इसे कवर करेंगे विद्धा हेल्प इसमूदी नेक्स्ट हम इसमें एड़ करेंगे एपल चुंक्स तो यहां हमने एपल को छोटी-छोटी तुकड़े में कट कर लिया था अगेन हम इसके ओपर पोर करेंगे एस्मूदी और अब हम इसमें एड़ करेंगे आइस क्रीम यह उपशनल है आप चाहे तो एड़ करें या चाहे तो नयट करें तो यहां पर हमने यूज किया है वागए स्कूप वनिला आइस क्रीम और इसकी जगा आप फ्रेश क्रीम का भी यूज कर सकते हैं तोड़ा सा गानिश करेंगे ड्राइ फ्रूट से और सम फ्रूट से उपर से इसके उपर ड्रिजल करेंगे रूपजा आप चाहें तो इसके उपर चॉकलेट सरब भी ड्रिजल कर सकते हैं और ये रेडी हमारा मस्क मेलन पॉंच अला हाफ